आया है समंकीत प्रबाद गायरवाद रत कसंगम सुर और काले के ग्यान का संगम गायरवाद रत कसंगम सुर और काले के ग्यान का संगम गायरवाद रत कसंगम सुर और काले के ग्यान का संगम गंगाया मूना सरस्वतीसाः पावन ज्यान प्रबाद पावन ज्यान ज्यान तभाद आयो है संगीत प्रवाद इसमें है संगीत चिकित्सा अभिने के गुर करे खुलाता इसमें है संगीत चिकित्सा अभिने के गुर करे खुलासा इसमें है संगीत चिकित्सा अभिने के गुर करे खुलासा राग बदाए रोग सभी के राग बदाए रोग सभी के है ये स्वस्त प्रवाद है ये स्वस्त प्रवाद आयो है संगीत प्रवाद जनरली क्लासिकल diplomatic सेंप लोग क्या संगीत्त सब लोग यही समझते हैं शास्त्रिसंगीत को कि ठान्पुरा है उसको लेकर बेठे और गाई़की हो गय यह इस पूरे विश्व ने पूरी दुनीया में जहां भी सीखने जाओगे ऐसी लोग सिखा रहे हैं तांदपुरा गुरुजी ने ले रखा है गुरुजी बैठें जैसे मैं यहां बैठाओ मैं बैठ गया आपको यह जो भी इंस्टुमेंट सामने पड़ा है कोई नहीं देगा और आप ऐसे गुरुप बना की गोले में बैठे हो कुछ भी गवार है गाना गवार है और आप रिपीट करें यह हो रहा है पूरी दुनिया में यह एक परिपाटी है परंपरा है क्या समझलो इसको एक लोगों के मन में धारणा है कि शास्त्रिय संगीत ऐसे ही सीखा जाता है शास्त्रिय संगीत मतलब गुरुजी बैठेंग इसको कि गुरु शिष्य परंपरा संगीत हमेशार से मतलब गुरु शिष्य परंपरा ही तरीका रहा है सिखाने का संगीत को गुरु जी और शिष्य के बीच में ऐसा संबन्द है कि गुरु कुल टाइप है उसमें वो बैठे हैं सब के सब वही रहते हैं गुरु की सेबा क तो वही से गुरु शिश्य परंपरा ये प्रारंग हो गी, अब इसमें गुरु शिश्य परंपरा में ज्ञान भी है, विद्या भी मिल रही है, कला भी मिल रही है, आपको जो भी आप सीख रहे हो गुरु जी से, ठीक है, तो संगीत ऐसे ही सीखा जा रहा है आज तक, आज त इस फिल्ड में है एकदम शांती चाहते हैं, मेडिटेशन चाहते हैं, वो बच गया है पार्ट अभी तक गुरुष शेश्य परंपरा का बच गया है, बागी सब यहां modernization, urbanization इतना हो गया, कि अब गरबार में रहे हैं, family में रहे हैं, और वो गुरुष शेश्य परंपरा भी चलेगे, तो वो भी एक तरह से गुरुष शेश्य परंपरा ही रही, कि वो सीख रहे थे, गुरुष जी के पास रहे, ठीक है, तो में बात में यह बताना चाहरा हूं कि गुरुष शेश्य परंपरा से जो संगीत सीखते आ रहे हैं, उसका तरीका यही रहा है कि गुरुष बेटे हैं और वही आपको जिठाएंगे अभी एक लेडी है देली में हमारे स्टुडेंट एक तो उन्होंने ये सवाल मुझ से किया वहां पर कोई बहुत ही बड़ा विद्याला है संगीत का विद्याला है मैं नाम नहीं रूंगा उसका बहुत बड़ा विद्याला है जाना तो कुछ सिखा भी नहीं रहा है वो सब उनको पता है कि आप कितना बड़िया सिखा रहे हों क्या आपकी परिपाटी है क्या आपका सिलबस है लेकिन हमको रेगुलर क्लासिस भी चाहिए क्योंकि हमारी जो हम गलतियां कर रहे हैं वो कौन बताएगा ये तो प्रॉब्लम आ इंस्ट्रूमें कें तो उनको बोला कि मैं हार्मोनियों बजा की दालूं की मैं दोतीि नलनकार मुझे कुछ आथा हैं मैं वह सुना देती अ तो उन लोगों नेका नहीं, हार्मोनिम तो विदेशी इंस्टुमेंट है, आप उसे हाथ नहीं लगा हुँए, हम यहां हार्मोनिम देते ही नहीं, आपको सुनाना है तो कुछ तानपूरे का सुना, तानपूरा इंस्टुमेंट रहता है, इसमें 300 बजते हैं, सा पहसा, बज सा पहसा, यह लगा दिया, यह बजेगा उसमें, और उसके वेस पर आपको गाना है, तो उन्होंने मना कर दिया कि नहीं, आप तो तानपूरे पर गाई है, तो उसमें से 27 एपिसोड तक तो आपने हार्मोनिम के साथ रागे सिखाई हैं, मैंने देखा, और अलगतार वगए सब हार्मोनिम के साथ, जैसा कि आप लोग सब सीख रहें, और 28 एपिसोड में आपने थोड़ा, वो एपिसोड उसी पर है, कि हाउ तो सिंग वित तानपूरा, कि तानपूरा के साथ कैसे गाए जाए, कि बिना हार्मोनिम के हेल्प लिए, सिर्फ दो स्वर लगा कि पर और स यह दो स्वर लगा के कैसे गाते हैं, कैसे निकलेंगे गले से स्वर, वो हमने कुछ टेखनीक सिख में सिखाई, और उसके आगे से हमने सापर सापर ही सिंगित करें, हार्मोनिम क्या है, क्यूंकि क्लासिकल संगीत है ही है, यह तो मैं भी माता, शास्त्रे संगीत मतलब होता स्तानपूरों पर सत्तिया, उन्होंने यह भी बोला कि यह शायद पॉसिबल नहीं होगा, लेकि तो अगर हो सके तो ट्राइ करिएगा, तो इस चीज़ को मैंने उन्हें एक्स्प्लेइन करने के लिए वोइस नोट दिया था वोड़ सके, कि यह जो मैं अभी आपको इबात संजारों सब मैं उनको संजाएगी, तो यह सजेशन उनीगा था मुझे, कि आप यह चीज अपने स्टुडेंट्स को भी बताईएगा, और वीडियो भी बनाईएगा, तक जितने भी दर्शक हैं आपके, यूट्यूब पर जितने भी लोग जुड़ें आपसे, उन सब को सेखने को मिले, क्योंकि यह शंका रहती है, जैसे कि मैंने बताया, जनरली लोग यही समझते हैं, अब रीजन क्या है, हमारी परिपाटी बदन ले का, अगर हमने परंपरा बदली है कि हमने तान पूरा नहीं दिया बच्चे को पहले, हमने हार्मोनियम पकड़ाया, माना य जो भी मैं गाऊंगा, वो इसको बजाएगा, ठीक है लेकिन अब यहां में बात ही आती ही कि व्यूजिक स्पॉंटेनियस होता है यानि कि उसी समय जनम लेता है स्वयम भू संगीत स्वयम भू होता है सिर्फ एक लाइन होती है अपने पास वो लाइन अपन गा रहे हैं और फिर होता अपना इलाइबरेक्शन पूरा डिस् लेखे वे इस इस समय स्वयरा हुआ ह। बूर इसी ब्लीन दीक है किजी नहीं पता क्यों होता है स्वयल म New patent और साथ साथ में फिस 1930 किसे might कि यहां मेरा सा लगा फिर उसका सा लगे है जबकि मैंने सारे गामा साथ में लगाया तो उसने भी जैसे सारे गामा तो उसका सारे गामा ऐसा ऐसा चलता पैरलल साथ में तो यह यूस था हर्मनिम का पहले है हमने हर्मनी इसलिह शुरू किया कि हमें लगता है कि जनरली नोंग जो गुडु जी से का रहे है वहां क्या हो रहा है गुरु एक स्वार का माध्यम बन रहा रहा कि म avere कि गुरु आख जिले से प्लेंगों करेंगे और अब अब हुमने ये कर दिया कि पूरे टाइम गुरुजी मैट की गाते रहेंगे गाते रहेंगे आप लोगों का क्या आप तो दो गंडे के आऊगा चले जाओगे अगला बंदा आएगा वो भी दो गंडे के लिए चला जाएगा तो पूरे नाइम बेट रहे हैं तो ऐसा थो नह मिलता रहें और वो खुद भी गालेंगे एक तीर दो निशाने हो जाएगे हमारा भी आराम हो जाएगा और वो भी इंडिपेंडेंट बन जाएगे वो कभी गुरुजी के बलो से नहीं अगर अकेले प्रैक्टिस करनी होगी तो यह नहीं के गुरुजी गावन मेरे को अब यह रे मैंने दो तरह से बोला आपने सुना रिपीट किया क्या फर्क है यह नहीं पता ना आपको कि रे की उचाई पहली बार में सवारे रे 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 यह इतनी नीचे कैसे आ गई और सास से तो उपर यह कैसे हुआ यह आपको पता पड़ा नहीं मैंने रिपीट कर आया आपने रिपीट किया just एक रतू तोता की तरह कि मैंने बोला बोलो मिठु सामने से भी आया मिठू कोई पाइदा नहीं हा उसको मिठु का मीनिंग नहीं को आप रट्रे रटे वह तोते है लेकिन एक समय पर करते करते तोता इतना रट लेता कि बोलने लग लेकिन तोत वो नहीं करता हो उस वाकंतर का डिफरेंस आएगी अभी मैं गया अपने सुनाओगा नाम नाराइच सेवा संस्ता है वहां के अलाज जी मैनना हो है तो उन्होंने उनका पिताजी से परचा है वो हमारी परिक्षा भी दे रहे हैं तो परिक्षा दे रहे हैं तो ब्यूजिक भी सीख रहे हैं वो कापी एजिड है लेकिन उनका उत्साह है कि वो सीख रहे हैं तो अभी उनके आज में जाके आया था आज हमको बुलाया का तो वहां मैंने बहुत सुनाया उनको सर्वस्ती बंदना और ब्रजण चुनाया तो उन्होंने भी यह बात बोली कि मैंने जनरली देखा है कि जो वादन करता है वो गान नहीं सकता है और जो बहुत बढ़ा गाता है वो बजा नहीं सकता है लेकिन आप में इतनी अच्छी कलाए कि आप गायन और बादन दोनों को पैरलल चला रहे हैं तो संगीत प्रवाबंड में हर शिश्य ये कर सकता है गाना बजाना दोनों पैरल और इतना बनार की मतलब कोई बतानी पाई कि यह बादक है कि यह गायक है तो वह स्वर का डिफरेंस पता कैसे पड़ेगा वो इंडिपेंडेंस कैसे आईगी वो स्वर्दंतरता कैसे आईगी उस चीज़ के लिए हमने आपको साधन यह पकड़ाया है कि स्वर्द आपको मिली रहा है ना तो यह जब आपने एकदम परफेक्ट हासिल कर लिया इस पर ह जम गया तो गले से यू निकलेंगे ऐसा होता है कि एकदम सीखने की बाद पिर जब आप गाते हो ना मन से तो यह कीबोड इधर चलता है दिमाद में एकदम आखे बंद करोगे तो कीबोड नजर आईगा फिर जब सारे गामा बद है नहीं साथ ऐसे लगा तो बज़ते हो तो अपने आप जो चले गाना इंदर इतना परफेक्ट और एकदम और तो इसलिए हमने हार्मणी बड़ जो परिपार्टी बदली इसलिए हमारी यूनीकनेस है जनरली जो भी लोग सिखा रहे हैं न हम तो साब कहते हैं वो गलत सिखा रहे हैं और दूसरी चीज उनके पास पूसरी और दूसरी कीवेश्वी जो किताब है नसे पूसरार कि और ये किसी के पास नि ये हमने रचना किकर से कि Azoweag की सबस्क्राइब कराता और से नहीं कि her ए और सलीट की पड़ा सबस्क्राहिक हुआ Torah ली यही सिखाएंगे बताओं, पहले प्यॉरल नोड्स ही नहीं सिखाए, और आप पांच्सोर वाला राग सिखाए राग तीन प्रकार के होते हैं, साथ सूर, छे सूर और पांट सूर, मिनिमम पांच होते हैं और मैक्जिमम साथ, ठीक है, तो साथ सूर वाला पहले सिखाना चीए, और स्वर्वी तीन प्रकार के, शुद्ध, कोमल, तीवर, उसमें शुद्ध पहले सिखाने चीए, अब आप 500-5 वाल राह्icamente राज रहे हैं अच्छ फर्द आरहरए है यह क्या सिस्टम होओ उआ कहा ह्ए यह सिल्भस के बतां निवू बनाया जिन्हों बी रिशियों ने बनाया घिन्हों ने बी लिखा वही पौला करते जारे है कोई लॉजिक नहीं लगाया तक दFT देख था ना, कि आसा क्यूं?" यह क्रम के नहींक, क्टिहने यह क्रम के ताहब हो नहीं, यह क्रम क्रम के जाराया, कि क्रम के एन सेट किया थी। फिर कोमल, फिर एक ती वर्फिर। 2 कोमलेंड जो 3 कोमलरा चल बाकि irmक्रम सबना सेट कर लिए। वो पिता जी का सेट किया हुआ, या आप करम अपने ही साफ सेट करते हो, यह कोई मिक्स लीग है, यह हमने सेट किया है, संगीत प्रवा वर्ड दक रहो है, हम क्या सेट, हमने थाट नहीं बनाए, थाट तो संगीत के परिबाटी यह चलते आरे हैं, लेकिन हमने इनको ओर्डर अराम से बना सकते हैं, थाट बनाए जासिते हैं, लेकिन उसके लिए पुरा जान चीन है, थाटों के क्या नियम होते हैं, कैसे बनाए जाते हैं, या ना, जैसके अपने नॉर्व इंदियन में तो 10 हів है, तो संगीत ना कुछ भी दूदा है, आप बनाते हो, यह ऐसा विश सिर्फ एक पर्टिकलर ग्यान है वो आपको लेना है उस से फिर नया नर्माण है साइन्स फिक्स है क्या जान फिक्स है कि ओखी disorder नहीं कुछ भी आप बदा हुआ सा नहीं है कि यही होगा इस से जादा नहीं हो सकता पूँपनें आपका कुछ और इनका सब्सकर नया यूनीक तो इनिक्नेस की तरफ ले जाता है संपी फ्रभाबंगी आप गुल्शिक्षे परम्परा है जे गंडल इम्हों थी किला है उसे गढ़ांगी की तरह बन जाते हो जो style Ihresmall, तो भू Cry काना उस i style में आपuchen दो को PSo P पाल एक वर समर्ड यह अपने सुना हो गवराना तयर भूस सुना हो गया. ऍटीरी गवराना बाना गव Four video सुना होगा इसलो कि क्या होता है गवराना निपकर आफ क्या संचते गवरान से पुझ खासे थोब्यों, "'्अपने अफना अपना स्टील हता है अभने सुना वर्ड यह घराना पेला सुना क्या होता है ओक भूल गरी इन से कपड दिय कि नद गरूरी यह चीज जाद लिए वो उसके स्टुडेंट्स भी करने हैं, तो वो उस घराने में आरे है, जरूरी नहीं अक्ताइल ले रहे है, तो यह शुरू गुरू शिष्यपरमपरा से हुआ है, संगीत की बात करूं तो, कि गुरू जी ने जो उनका स्टाइल है, उनको कुछ, उनके स्टुडेंट हो गए तो वो पहल गया, तो यह घराना बल जादा लोगों ने कर दिया, अब जैसे संगीत प्रववर्वल्ड पूरी दुनिया में पहला हुआ है, हमारा जो अंदाज है, हमारा जो शिलवस है, यह जो जो फॉलो कर रहा है, यह चार्ठी होगी लेकिन एक तरह से सोचाज जाय तो उने это अचे हमेशने जाहे चीज घानावी लेकिन एक तरह से बुड्ागी है कि बंध जाता गता घराने के कही नियम भी होते है तो चैकल जघटाने को सबसेत करके लगनओ भो तक लगना। यह दुम यह ऐता है लेकिन लेकिशन होता है कि गुरु द्यवं करने थे तुम ऐसा नहीं कर सकती है, यह तुम्हारे करने का नहीं? लगणों को कि जा नहीं, तुम खुली लाई की कैसे कर रहा? यह तुम इसे नहीं कर सकते है, ना चाकर से गाओ मजब आले, अरे तुम धीरी धीरी कैसे का रहा हो? उचे सवरो में गाओ, जोर दोर से चिलाओ यह यह कुई बात है, है ना? तो इस घराना बंदी को भी हमने खतम करने की कोशिश करें यह बरेपाटी भी हमने बंदी है करना ही नहीं, घराना रखना ही घराना क्या होता है? इस पेशालेटी उती है गुरुजी की जिसको बच्चे फॉलो करता रहते हैं बच्चों की भीवश जाती है एक्स्पेरिमेंट करने की प्रिदम है हम आपकी स्पेशालेटी बेखना चाहते है कि आप क्या करोगे? सब को अलग अलग स्पेशालेटी लेगा कि मैंने मेरे विताजी से सितर कुछ सीका हूँ आपको देखके कोई यह नी कह सकेगा कि आप इधर से सितर ना सिर्फ आपका अंदास देखके बता पड़ेगा यार इंदम खुला बंदा यह ज़र संकी बहुता आप उनने रास्ता दिखाया हमने सिर्फ रास्ता दिखाया है किया कुछ नी है, चलना आप इक अब्यास आपी उपर है मेरे यह बैठे रहने से एक प्रतिमामूरती बना के रभलो मेरी कुछ नी होगा करना आप इको नीदर होगे, नी मिलना आपको अब्यास भी गुरू है मूल मंत्र हैं इंस्टिटिट के याद रहना है। यह अभ्यासी गुरू है र्यक्ति स्वयम का गुरू है। संगीत स्वयम हो है। उसी समय जनम लेता है। कोई भी क्लासिकल क्रोग्राम होगा ना? अगerson ऑन्होंने किसी ऐसी जगह पर प्रोग्राम दिया है। जहां संगीत के जानता कम है, मानलीजे कोई क्लासिकल का आर्टिस्ट आया, स्कूल में आया, तो ये चीज़ जरूर बोल दें, कि बच्छो ध्यान से देखना, मैं जो भी बजाने वाला हूं, वो यही जनम लेगा, वो यही बनेगा आप लोगे के सामने, पर यही आप ही आप में सेट हो गया, फिर अगर कुछ नया आता है तो वो डिस्टर्ट रहेगा, तो ये डिस्टर्बेंस होगा वो पुराने ग्यान से, इसलिये एक्टम ब्लैक रखो अपने आपको, बनाया, दे दिया, आपने पास भी रहना है, उस भी दिया, आप बनाते बनाते याद आपको बदे ये memory फूल हो जाएगी, इस memory एंटी करना है, इस memory में सिर्फ वो वो चीजे रखनेगी, ये functions, basic functions, कि थाठ, अलंकार, सुवार, ये क्या है, ले, ताल, ये क्या है, इतना समझनों बहुत है, उसके बाद, निर्मान करो, स्रिजन करो, स्रिजनता की शक्ती देता है, स्रिजन कोई निकारा सकता है, एक और सेंटेंस हमारी SPW का, कि we create creators, हम स्रिजन कारों का स्रिजन करते हैं, कि जो बनाता है, हम उनको बनाते हैं, ये नहीं हम followers में create करते हैं, we don't create followers, we create creators, creators बनाते हैं, और creator आप तभी बन पाओगे, जब ये grammar नम क्रेटर का, इसमें कोई इतना काम कोई नहीं करा रहा है, मैं बता रहा हूँ, grammar में 1200 page किसी ने सुने नहीं होगे, 1200 page किसको किसको कहते हैं, लेकिन जो कर गया, वो आज लगे पहुंचाता है, और वो कुछ भी कर सकता है, ये मत लिमेट रखना आपने दिमाग में कि, मैं इंडियन क्लासिकल सीख रह अभी मैंने ये कंप्लीट किया, लेकिन इतना कर लिया कि अब मैं कुछ नया कर सकता हूँ, तो मैं कोईसा भी इंस्ट्रॉमेंट सीखता हूँ, मैंने संदूर हाथ में लगाया, तो मुझे बड़ा आसूर लगा, मैं बड़ा जल्दी सीखने लगे, क्योंकि मैंने एक दिन इंस्ट्रॉमेंट उटाना, सितार, वॉयलेंट, गिटार, कुछ भी उठा ले था, इसे बजाने का तरीका उसको करने का तरीका लगे, और वो करने की तरीकी के लिए तो ग्र्यास्पिंग पावर है न, वो आपकी इंप्रीज हो जईए, अगर आप ग्रामर इंडिन प्रि तो आज का मेरा मेन मोटिव यही था, बताने का कि हर्मोने मगर हम सिखा रहे हैं, जो हमने परिपाटी बदली है, तो वो कोई गलत नहीं, वो हमारा यूनीकने से हमारा तरीका है, और हम उस पे अटल रहे हैं, बहले हमारे पस कोई स्टूडेंट आए, ना है, यह हर बार मे क्वालिटी में क्वाइंटी आ रहे हैं, लेकिन आप क्वालिटी घटी आ लेला और क्वाइंटी जादा तो फिर कोई भाइदा जाओ, कि मैं बहुत सारे बच्चे बिठा लूँ और सबको बटा के गवारा हूं, कोई सेंस निया, कच्रा कर रहे हैं आप संगीत को, जो होत बहुत बढ़ बजा रहा था लेकिन उसके मैंने नीचे कमेंट्स पड़े, तो मेरे को बता पड़ा कि वह जो चीज बजा रहा था वह उरिजनल किसी और में बने गाए, उसके नीचे कमेंट्स नहीं हो, बहुत अच्छा कोफी किया, ऐसे ऐसे कमेंट्स, तो ये सुनके बह विशय है ना, उस लेवल पर कोई विशय नहीं है, यह संगीत सिर्फ आपको म्यूजिक नहीं सिखाता है, मतलब यह सिर्फ ऐसा नहीं कि गाना में जाने करता है, बहुत दिद यह विशय है, वो connecting विशय है, आप जब गाते हो, जब वो feel करते हो, तो बहुत connection बहुत close हो जाता यह बहुत आध्यात्म का विशय है, इसमें जितना बोल उतना तुमें संगीत, तो क्या नहीं बोल सकते हैं, ना, लोगों ने आज तक बोलते ही आ रहे हैं, गरंत के गरंत, साथ ही सुर्थ है, आप आज तक चलिए, इनहीं साथों सोरों में गाने बन रहे हैं, जो कॉपी क अजब करो, तो में सवाल यह है कि सांस कैसे लिए, कौन से शब्द के बीच मेंले सांस का बड़ा रोल है गाते समय, तो सांस का यतना सा ज्यान रखना है, दो पॉइंट का आपने को याद रहे हैं, पहला कि शब्द का जो मिनिंग है, जो शब्द का जो उचारन है, जो मेरा नम निशाद है, यह बोड़ा होता हम by m मैरा नम निशाद है, इसको मैं काट क्ई बताता हूं, तो और मैंने बोला, मेरा नम निशाद है, क्लेर की कौन से शब्द थे, या इसलिए बता रहा हूं कि, जब आप राख करो गया, तो यह लिखा ने 혼자is उसमें ऐसे फॉर में लिखा रहता है, तू के बाद SSS लगा दिया, ही के बाद S लगा दिया, तो पता नि, जैसे मैंने इसको अभी एक्जाम्पल दिया, यह मैंने ऐसे लिखके दिया, और पूछा कि ऐसे इसका sentence क्या बन रहा है, तो इसको पता पढ़िगा कि मेरा नाम प्र समझते हों कि नीचे स्वर भी लिखें कि उनको गाय कैसे जाता है, तो कैसे बता पढ़ेगा, और इसमें रहता है कि हर शब्द के बाद ही सांसे, ऐसा नहीं कि मैंने बोल दिया कि मे, रा नाम, मनी, शाद है, तो कुछ क्लियर हुआ, मैं कहें नाचारत, कुछ क्लियर किया, मेरा पॉज, नाम पॉज, निशाद पॉज है, अब यह तो छोटा था, इसलिए मैंने सादा पॉज दिया, मेरा नाम निशाद है बोल दिया, ठीक है, अब मैं इसको यहां लेता हूँ, पहले वर्ट दाइक लिए रहता हूँ, फिर ले पर आते हैं, कि यहां पे जैसे आधार सकल त्रिभु वन को, तो इसकी कंपोजिशन यह हूँ है, तुही आधार सकल त्रिभु वन को, ठीक है, पूरा एक लो में भोल दिया, ठीक है, पहली बार अगर सुन रहो, बिना शब्द जाने, तो आप पता नहीं कर पाओगे क्या शब्द चल रहे, तो मैं कैसे ग आधार सकल त्रिभु वन को, ठीक है, लेकन आपन सो डाई लिया, उतना ही दिया जितना अने संस ना थोड़ के भी दे रहे है, तुही आपहर सकल त्रिभु वन किने मातरान ने, भाहजा। पता नहीं चलना चाहिए कि आपने वो छोड़ी है क्योंकि अगर आपने सांस ज्यादा ले ली मान लीजिए कि वो बार्वी से उठता था और आपने 11 पर सांस लेना शुरू कर दिया तो वो अक्षर 13 से शुरू कर रहे हो तो वो बाराबर थोड़ी आए गा बारा से ही उठा करता है उससे शुरू जड़ जैसे तू ही आप शाकला ध्रे भूमान उतरी मात्रा मैंने छोड़ दिया कि मेरी सांस कम पढ़ दी तो चलो पहला तो यह था कि मैं पूरा इंतजार करता कि पूरी बज़दी लाइन मांत्रा की फिर मैं शुरू कर दिया तो यही चीज मैं कि आप उनको पढ़की क्या लगता है तो इसमें लिखे तो इसमें कुछ शब्द थे जो अलग-अलग नहीं होने थे साथ के थे जैसे इसने लिखा पालक सचरा चरभू चरभूतन और को जबकि वह होना चीए पालक सचराचर भूतन को कि सचराचर यानि चर अचर दोनों क के साथ में चरने वाले और ना भी चरने वाले यानि लिविंग और नौन लिविंग घू धर्ती तन यानि शरी हम तो सचराचर भू तन ऐसे होना चीए अब यान लिखे सचराचर यह जनरल में से वोती है कई बच्छा करते हैं तो फिर आप गाउगे भी वैसी है ना कि तू ही आधारा सकलत्रे भूवाना को पालक सचराचराबू ऐसे गाते हैं क्योंकि यह थोड़ा गैप है सचराचर नीचे आता फिर चर सीड़ा उपर आता है तो क्या सोचते हैं कि माहा सांस ले लेंगे ताक्के पूरे फोर्च के साथ उपर लें लेकिन ऐसा नहीं अगर अपने महा सांस ले ले दो शब्द टूड़ी है तो यह था जाएगा तैना फिर बाद में बली ही सांस ले लो एकर सांस जादे खीच नहीं पड़ी तो बाद में छोड़े सांस ले लो शमत के बाद में है ना पालक सचराचय पूरा इक शब्द ना चीन है जाए और चाहे तो इस से पहले ले ले लेő, पालक के बाद ही ले जरूर जबुरी भी है कि हर शब्द बास इसे चर। सनस के बढ़ा अजीब लगता है कि कैसे कटट कट कटए कएगा वो प्लोली ब existem इसलिग препोषर पालक क्यों होले लेकिन जहां लेनी नहीं है वह शब्द का ध्यान रखना है और ताल का, यह बड़ा सवाल रहता है कि सांस की दर लेनी है और कैसे लेनी, जैसे अभी मैं यह पूरा खयाल अगर तरको सुनाओगा कि तू ही आधार, अब इसमे क्या है, धा पर समन्य आता है, तो तुम इसको ऐसे नहीं कहा होगे कि तू ही आधार, यह यह बढ़ेरी, जबकि आधार पुरा यह की शब्द है, है न, उसमें पहली एक बीट है वो सेकंड़ मन लग रहा है, धा पर लग रही है, आ पर नहीं लग तो तेरा चौदा पंदरा आ धा पर उसका सम आ जाता है यानि वहां से ताल चुरू होती है कि तू ही आ धारस यू उटती है तो आप यह नहीं कर रहे हैं कि आ धा ऐसा नहीं वह पूरा एक फ्लो में जाने चीज़ भली वह सम है तो कहले सम है तो सम दिखाओगे पहली मातरा हमें सब जोर से ऐसे गाते हैं ताकि पता पड़े यहां से ताल शुरू होती है तो वहां पर सिदी सी बात है राग भी वहां पर आ जाएगी तू ही आधार तू ही आधारा सकाला त्रे भूताना खुतलाँ इना और ही यहां पर भूतान एक्ष रप ले लेंगे तो भूत व्यों तो वह तोड़ा रिड़ा है भू, तन यानि भूथ से कुछ रिलेशन हैं शब्द जुड़ते ही प्रोब्लम आता है, पॉज, भू, तन, भू यानि धर्ति, तन यानि शरीर अधि, एक बच्पन में पढ़ाया करते हैं, जब हिंदी हमारे वियाकरण थी, तब ये अल्प विराम और पूर्ण विराम तो उसमें रीडिंग कमों सिखाते थे कि कहां पॉज देना है तो उसका बड़ा अच्छा एजाम पलता कि रुको मत जाओ, ये टीम शब्द है, पॉ उसके बाद सांस लोगे तो भू और तन अलग अलगे, एक साथ हो रहा है तो भूतन, भूत भूत पिशा जैसा कुछ है, क्योंकि ऐसे भी तो शब्द होते हैं रायान तू ही विष्णू, तू रारायान कारण तू परब्रह्मा परब्रह्मा ये की शब्द है, कारण तू परब्रह्मा जगत को एक और चीज है, अगर आप बिना सांस लिए उसको फ्लो में बोल रहे हो, तो आपकी गाईकी से, आपके शब्दों के उचारण से, आप बता सकते हो कि ये दोनों शब्द अलग रहे हो तो इस अभी मैंने परब्रह्मा जगत को गाया, तो मैंने जव पर थोड़ा एक्स्ट्रा पहुत दिया, इतना भी नी कि वो संदिखता, संब पर जादा दिया जाता है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिया जिससे पता पढ़ गई दो अलग रहे हो शब्दे कारण तू परग्राम जगत को, जगत को काट दिया मैंने उसको लगए, एक ही पुरो में लिया, भले सांस नहीं लिए, वर्डी में लगए तो इस चीज का ध्यान रखना है, कि सांस लेते वक्त, शब्दों का और ले का, ताल का, इन सब का ध्यान रखना है, ठीक है, मैं बज़ो आया है सगं की तरबाद गायन वादन रख को संगं, सुर और ताल के ग्यान का संगं गायन वादन रख को संगं, सुर और ताल के ग्यान का संगं गंगाया मूना सरस्वती साई, पावन ज्यान प्रभाद पावन ज्यान प्रभाद आयो है संगेत आयो है संगेत प्रभाद आयो है संकीत रवाद